हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की वीडियो होने वाली है एक रिक्वेस्टेड मूवी पर जिसका नाम है 12FEETDEEP। ये मूवी रिलीज़ हुई थी 2017 में और इस मूवी को डायरेक्ट किया है मैट एस्केंड्री ने। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 5.6 स्टार्स आउट ऑफ 10। दोस्तों, आप सभी ने मेरी पिछली वीडियो द इनविजिबल गार्डियन को काफ़ी पसंद किया, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं जल्द ही उसका नेक्स्ट पार्ट लाने वाली हूँ आप सभी के लिए। और आप में से अगर किसी ने उस वीडियो को मिस कर दिया है तो आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अब इसकी कहानी की ओर, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा काम थोड़ा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मूवी की स्टार्ट में हम देखते हैं Bree को, जो कि स्विमिंग पूल में स्विमिंग कर रही थी। जब Bree पूल से बाहर आती है तो वो अपना ब्लड शुगर लेवल टेस्ट करती है। इसके बाद हम पूल के मैनेजर McGradey को देखते हैं, जो कि नोटिस बोर्ड पर नोटिस लगाता है कि पूल वीकेंड पर बंद रहेगा। और जब वो अपने ऑफिस की तरफ जाता है तो वो देखता है कि वहीं काम करने वाली Clara lost and found department में रखी गई चीज़ों के कुछ सामान को चोरी कर रही थी, जिसे McGradey देख लेता है और उसे ऐसा ना करने को कहता है। जिसके बाद हम देखते हैं Bree की बहन Jonna को, जो कि कई महीनों बाद वहां आई थी, वो भी सिर्फ Bree के लिए, जबकि बचपन में Bree और वो अक्सर यहाँ आके स्विमिंग किया करते थे। फिर Jonna ने वहाँ आना क्यों छोड़ दिया था ये हमें आगे पता चलेगा। यहाँ Bree के हाथ पर बर्निंग मार्क्स थे, जिसके बारे में भी हम आगे जानेंगे। Bree Jonna को पूल में आने को कहती है और Jonna मान जाती है। ये दोनों स्विमिंग कर रहे होते हैं और अब पूल को क्लोज करने का टाइम हो चुका था। McGradey सबको पूल से बाहर आने को कहता है और Jonna McGradey से बहस करने लगती है कि आज वो पूल को जल्दी क्लोज़ क्यों कर रहा है, जिसमें वो बताता है कि हॉलीडे वीकेंड शुरू हो गया है और उन्हें आसपास लगे साइंस को देखना चाहिए। Jonna और Bree भी पूल से बाहर आते हैं और Bree देखती है कि उसकी रिंग गायब है। Jonna पूल के अंदर इशारा करके Bree को दिखाती है जहां उसकी रिंग एक वाटर ड्रेन के ग्रेट पर पड़ी हुई थी, जिसे लेने Bree वापस पूल में जाती है और Jonna भी उसकी हेल्प करने पूल में जाती है। पर रिंग फंस चुकी थी और निकल ही नहीं रही थी। और दूसरी तरफ McGradey पूल को क्लोज़ करने आता है, जहां वो बाहर किसी को ना पाकर पूल क्लोज़ कर देता है। सिंस Jonna और Bree पूल में थे तो वो किसी को दिखाई नहीं देते और जब पूल का कवर क्लोज़ होने लगता है तो वो दोनों ऊपर आकर चिल्लाती हैं, पर तब तक McGradey भी जा चुका था। ये दोनों खूब आवाज़ें लगाते हैं पर इनकी आवाज़ सुनने वाला वहाँ कोई नहीं था। Jonna पैनिक होने लगती है, जहाँ Bree उसे शांत रहने को कहती है और ये दोनों मिलकर उस कवर को हटाने की कोशिश करते हैं, पर कवर काफ़ी हैवी था और उसे तोड़ा भी नहीं जा सकता था क्योंकि वो फाइबर ग्लास का बना हुआ था। जिसके बाद Bree सजेस्ट करती है कि उन्हें पूल की एजेस को चेक करना चाहिए, जिससे उन्हें शायद कोई वीक पॉइंट मिल जाए।
और जोना को एक हॉल मिल जाता है, पर उसे खोलने के लिए ब्री और जोना के पास कोई टूल नहीं था, जिसके बाद ब्री को पूल के दूसरी एज पर एक फाइबर का टुकड़ा मिलता है और ये दोनों उसकी मदद से इस होल को काटने की नाकाम कोशिश करते हैं। ब्री जोना को बताती है कि ब्री के बॉयफ्रेंड डेविड ने उसे प्रपोज किया है और वो रिंग जिसे लेने ये दोनों पूल में वापस आए थे वो ब्री की इंगेजमेंट रिंग थी। और डेविड ब्री की खबर ना मिलने पर परेशान होगा और वो पुलिस को कॉल करेगा और वो दोनों यहाँ से निकल पाएंगे। जोना ब्री को डेविड और उसकी रिंग को लेकर टोंट मारती है और ब्री समझ जाती है कि जोना ने ही उसकी रिंग को पूल में फेंका था। जी हाँ दोस्तों, जोना ने ही ब्री की रिंग को उसके पर्स में देख लिया और उसने गुस्से में आके उस रिंग को पूल में फेंक दिया, जिसकी वजह से ये दोनों यहाँ फंसे हुए थे। इन सब का कारण कहीं ना कहीं जोना थी। ब्री जाकर उस रिंग को फाइनली निकाल लेती है और वापस पहन लेती है। पूल के बॉटम में ग्रेट था जो कि थोड़ा लूज था। ब्री कहती है कि अगर वो उसे निकाल ले तो शायद वो उससे पूल के कवर को तोड़ पाए, सिंस वो काफ़ी हैवी था। पर ब्री अकेली ये नहीं कर सकती थी और वो जोना की हेल्प मांगती है, पर जोना मना कर देती है कोई भी मदद करने से, क्योंकि वो पूल के बॉटम में जाने से डर रही थी। वहीं ब्री के फ़ोन पर डेविड का कॉल आता है और वो कहता है कि वो रात को घर देर से आएगा, जिसका मतलब था कि डेविड भी अब काफ़ी समय तक ब्री की एब्सेंस को नोटिस नहीं करने वाला था। ब्री नीचे जाके उस ग्रेट को निकालने की कोशिश करती है पर निकाल नहीं पाती। इन्हें यहाँ फंसे सुबह से शाम हो जाती है और ब्री का ब्लड शुगर लेवल लो होने लगता है और उसे उसका इंजेक्शन चाहिए था जो कि उसके पर्स में था। यहाँ जोना को पहली बार पता चलता है कि ब्री डायबिटिक है। अगर जल्द ही ब्री को इंजेक्शन नहीं मिला तो वो कोमा में जा सकती है। दूसरी तरफ क्लैरा यानी वही एम्प्लॉय जो सामान चोरी करती पकड़ी गई थी, वो साफ सफाई के लिए पूल में आती है। दोस्तों, जोना हाल ही में रिहैब जा चुकी थी और वो बताती है कि वहाँ वो उसकी काउंसलर से मिली जो बहुत अच्छी है। वो ब्री से पूछती है कि उस रात क्या हुआ था। यहाँ वो किस रात के बारे में बात कर रही थी ये हमें अगले ही सेकंड पता चल जाता है, जब ब्री बताती है कि उनके पिता एक मॉन्स्टर थे और वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक किया करते थे। एक रात वो बहुत नशे में घर आए और उन्होंने एक सिगरेट जलाई, जिसके बाद वो बेहोश हो गए और वो जलती सिगरेट उनके पिलो पर ही रह गई, जिससे कि घर में आग लग गई और ब्री के हाथ पर वो बर्निंग मार्क्स अपने डैड को बचाने की कोशिश में लगे थे। उस आग में ब्री और जोना के डैड की मौत हो गई और जोना काफ़ी छोटी थी, इसीलिए उसे सब क्लियरली याद नहीं था उस रात के बारे में। तभी वहाँ क्लैरा आती है और ये दोनों उसके आने की आवाज़ सुन मदद के लिए चिल्लाने लगते हैं, पर क्लैरा की नज़र इनके बैग्स पर जाती है और वो इनके पर्स से पैसे, मोबाइल फ़ोन और एटीएम कार्ड्स निकाल लेती है और उसकी नज़र वहाँ मौजूद सीसीटीवी कैमरा पर जाती है। वो सबसे पहले जाके सभी सीसीटीवी कैमरास ऑफ करती है, जिसके बाद वो इनसे इनका नाम पूछती है और ब्री से उसके फ़ोन का पासवर्ड मांगती है। ब्री उसे पासवर्ड दे देती है और वो ब्री का फ़ोन चेक करने लगती है। जोना एग्रेसिव होकर उन्हें बाहर निकालने को कहती है और क्लैरा बताती है कि वो हाल ही जेल जाकर आई है, जिसकी वजह से उसे एक रियल जॉब तक नहीं मिल सका।
और वो अपना रेंट और बिल्स पे नहीं कर सकती। इसके बाद वो इन दोनों से बाहर निकालने के बदले ब्री से उसके एटीएम कार्ड का पिन मांगती है, पर ब्री उसे पिन नहीं देती। इसके बाद क्लैरा वहाँ लगे सभी हीटर्स ऑफ कर देती है और अब पूल में ठंड बढ़ने लगी थी। यहाँ क्लैरा Jonna और ब्री को ब्लैकमेल करने लगी थी और ब्री उससे एटीएम का पिन दे देती है। क्लैरा उन्हें बाहर निकालने का प्रॉमिस करके एटीएम से पैसे निकालने चली जाती है। क्लैरा को गई काफ़ी देर हो गई थी और अब Jonna बचने के लिए उस ग्रेट को निकालने की कोशिश करने जाती है, पर वो उस ग्रेट तक पहुंचने से पहले ही डर जाती है और वापस आ जाती है। ब्री की हालत अब ख़राब हो रही थी और यहाँ हमें पता चलता है कि Jonna एक बार अपनी जान तक लेने की कोशिश कर चुकी थी, क्योंकि बचपन में उनके डैड उन्हें टॉर्चर किया करते थे और Jonna को उनमें मॉन्स्टर नज़र आता था और आज भी उसे वो मॉन्स्टर्स अपने आसपास दिखते थे। तभी क्लैरा वापस आ जाती है और उसे ब्री के अकाउंट में ज़्यादा पैसे नहीं मिले थे। Jonna उसे बताती है कि ब्री डायबिटिक है और उसकी हालत ख़राब है, पर क्लैरा उसका यकीन नहीं करती और उन्हें वहीं छोड़कर चली जाती है। इसके बाद Jonna उसी टुकड़े को जो ब्री को मिला था उसे शार्प करती है और बहाने से क्लैरा को उस होल के पास बुलाती है और उसके कान में वो टुकड़ा घुसा देती है। इससे क्लैरा ब्लीड करने लगती है और इनसे बदला लेने के लिए वो पूल में क्लोरीन छोड़ देती है। ये दोनों उससे रिक्वेस्ट करते हैं और माफ़ी मांगते हैं, जिसके बाद क्लैरा सप्लाई को रोक देती है और अब इन्हें बाहर निकालने के बदले वो ब्री से उसकी रिंग मांगती है और कोई रास्ता ना पाते देख ब्री उसे वो रिंग दे देती है, जिसे लेकर क्लैरा वहाँ से चली जाती है। ब्री बहुत ज़्यादा दुखी थी और वो Jonna से बात नहीं करना चाहती थी, जिसके बाद हम देखते हैं पूल का कवर हट चुका है और ब्री को बाहर निकाल लिया गया है। पुलिस भी वहां पहुंच गई है और डेविड ब्री से कहता है कि Jonna को उसकी ज़रूरत है। तभी ब्री का सपना टूट जाता है। जी हाँ दोस्तों, वो सपना देख रही थी और जब वो Jonna के पास जाती है तो वो खुद को उसी टुकड़े को अपने गले पर रखकर खुद की जान लेने की कोशिश कर रही थी, पर ब्री उसे हिम्मत देती है, जिसके बाद Jonna मान जाती है। दूसरी तरफ ब्री को एक बार फिर डेविड का कॉल आता है और वो कहता है कि वो पुलिस को कॉल करने वाला है क्योंकि वो घर पहुंच गया था और ब्री उसे वहां नहीं मिली थी और सुबह से ब्री ने उसके कॉल का जवाब नहीं दिया था, जिसे सुन क्लैरा डर जाती है और वो Jonna और ब्री के पास जाती है। Jonna और ब्री उसे एक बार फिर माफ़ी मांगते हैं और वो कहते हैं कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ और वो क्लैरा को मॉन्स्टर नहीं समझते और क्लैरा इन्हें फाइनली बाहर निकालने का डिसाइड करती है। वो उस कवर को ओपन करने का टाइमर लगाकर वहाँ से भागने वाली थी, पर जब क्लैरा टाइमर लगाने की या उस कवर को उसे दिए गए कोड से खोलने की कोशिश करती है तो वो नहीं खुलता। क्लैरा आके ब्री और Jonna को ये बताती है और वो कहती है कि McGradey ने उसे एक महीने पहले जो कोड दिया था वो अब काम नहीं कर रहा और पुलिस भी वहाँ आने वाली थी, पर ये बात ब्री और Jonna को क्लैरा नहीं बताती और वहाँ उन्हें अकेला छोड़कर चली जाती है। ब्री की हालत अब बहुत नाजुक थी और वो यहाँ Jonna से एक कन्फेशन करती है और हमें एज एन ऑडियंस पता चलता है कि Jonna के डैड उसे फिजिकली मोलेस्ट किया करते थे और उस दिन जब घर में आग लगी तो ब्री ने उसके डैड को वहाँ पकड़ कर रखा, जिससे वो वहाँ जलकर मर जाएं। यानी वो मार्क्स ब्री को अपने डैड को बचाने पर नहीं बल्कि उन्हें वहाँ रोके रखने पर आए थे। और ब्री ने जोना को उस मॉन्स्टर से आज़ाद करवाया था। और अब जोना ब्री की जान बचाने का फैसला लेती है और वो उस ग्रेट को हटाने जाती है। कुछ ग्रेट्स को देखने के बाद उसे वो ग्रेट मिलता है जो कि थोड़ा लूज़ था। जोना उसे खोलने की कोशिश करती है पर वो नहीं खुलता, जिसके बाद उसे पूल में जो बॉक्सर्स मिले थे वो उसे उस ग्रेड में फंसा देती है और तीन चार कोशिशों के बाद वो ग्रेट निकल आता है, जिसके बाद वो उसे उठा के पूल के कवर पर बार बार दे मारती है, जिससे वो कवर टूट जाता है। और फाइनली जोना और ब्री उस पूल से बाहर आ जाते हैं। जोना ब्री को उसका इंजेक्शन भी देती है और तभी वहाँ क्लेरा वापस आ जाती है। दरअसल उसे डर था कि अगर ये दोनों पूल से बाहर आ गई या पुलिस इन तक पहुँच गई तो ये पुलिस को क्लेरा के बारे में बता देंगे। वो यहाँ आई तो इन दोनों को मारने होती है पर वो ऐसा कर नहीं पाती। उल्टा वो ब्री की रिंग भी वापस कर देती है और जोना पुलिस को कॉल करके मदद बुलाती है। और पुलिस के वहाँ आने से पहले जोना क्लेरा को चले जाने को कहती है और क्लेरा वहाँ से चली जाती है। एंड में पुलिस इन दोनों के पास पहुँच जाती है और ब्री को भी बचा लिया जाता है और जोना ब्री को उसकी रिंग वापस करती है और यहीं ये मूवी एंड हो जाती है। दोस्तों, मूवी काफ़ी स्ट्रेट है। उस पुल में फंसने के बाद हमें इन दो बहनों के आपसी रिश्ते को दिखाया गया है। ब्री जोना की बड़ी बहन थी और अपनी लाइफ में सक्सेसफुल थी। वहीं जोना आज भी बचपन में अपने साथ हुए टॉर्चर को याद करके आगे नहीं बढ़ पाई थी, पर यहाँ इन दोनों को ही बहुत सी चीज़ें सीखने को मिली थी और अब जोना शायद अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएगी। और रिहैब में होने के कारण ही जोना इस पूल में नहीं आई थी। तो यही थी इस मूवी की कहानी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं आपसे मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.